OFS OFS kya hota hai और आप किस तरीके से किसी भी कंपनी का अगर OFS आया है तो आप उसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ये आज इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो मैं एग्जांपल के लिए आपको मैं ये Zerodha पे सिखा रहा हूँ। प्रोसेस सब में सेम ही है, चाहे Zerodha हो, धन हो, पेटीएम हो, आपको सबके लिंक नीचे मिल जाएंगे। प्रोसीजर सिमिलर सिमिलर सा ही है। तो हम सबसे पहले समझते हैं कि OFS kya hota hai। OFS यानी offer for sale, offer for sale. इसको हम ऐसे अज्यूम करें, मतलब इसको हम ऐसे समझें कि जैसे IPO में क्या होता है कि IPO मतलब IPO जब किसी कंपनी का आता है तो हम लोग जब IPO में पैसा लगाते हैं तो उसमें दो पोर्शन होते हैं। एक पोर्शन होता है कि पैसा कंपनी को जाता है और दूसरा पोर्शन होता है जो जो ऑलरेडी कोई शेयर होल्डर है वो उसमें से निकलना चाहता है और वो अपने शेयर बेचता है, तो उसे भी OFS बोलते हैं, वो भी ऑफर फॉर सेल होता है। तो कोई भी एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर एक कंपनी में जब पैसा पहले लगा चुका है, अब उससे निकलना चाहता है, तो वो अपने शेयर ऑफर करता है सेल के लिए कि मैं ये बेचना चाहता हूं, तो वो हो गया ऑफर फॉर सेल यानी OFS। तो एग्जिस्टिंग शेयर हमको ज़्यादातर जो बड़े-बड़े जो OFS दिखते हैं वो जैसे हमारी जो जो गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं वो जब अपना हिस्सा मार्केट में बेचना चाहती है, जब वो पहली बार मार्केट में आती है तो हम उसे IPO बोलते हैं। तो उसमें कुछ पैसा जो है वो कंपनी को जा रहा होता है और कुछ पैसा भारत सरकार को जा रहा होता है जो कि OFS के थ्रू होता है। लेकिन जब एक बार कंपनी लिस्ट हो गई और उसके बाद अगर मतलब कंपनी का कोई शेयर होल्डर जैसे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वो अपना कुछ शेयर बेचना चाहती है तो उसे हम OFS बोलते हैं। तो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर का शेयर बेचना OFS कहलाता है। अब अगर वो OFS आपको करना है तो वो कैसे करते हैं वो आप आइए देखिए, यहाँ देखते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि शेयर्स में तो नॉर्मली आप आपका ये जो बिड्स वाला जो सेक्शन है यहाँ पे जाके आप ये IPO में अप्लाई करते हैं, जिस भी IPO में आपको अप्लाई करना है। लेकिन जब प्योर OFS ऑफर होता है तो वो यहाँ से नहीं होगा, वो आपको आपके जो है कंसोल में जाना पड़ेगा। और हम यहाँ से हमारा ये कंसोल के लिए इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ हमारा ये जो कंसोल वाला जो सेक्शन है इस सेक्शन में हम ये पोर्टफोलियो पे क्लिक करते हैं। तो ये मैंने पोर्टफोलियो पे क्लिक किया, ये हमारा पोर्टफोलियो वाला पेज जो है ये खोल देता है। अब इसमें आप टॉप राइट में ये जो तीन जो बर्गर जैसे जो तीन लाइनें हैं, आप इस पे क्लिक कीजिए। ये आपका एक मेन्यू जो है रेगुलर मेन्यू खोलता है। उसमें फिर से आपका ये पोर्टफोलियो वाला जो सेक्शन है आपको इस पे यहाँ पे ये जो एरो बना है राइट एरो, उस पे आपको क्लिक करना है। तो ये मैंने क्लिक किया। यहाँ पे देखिए इसमें एक सेक्शन है कॉरपोरेट एक्शंस।
फिर से रिमाइंड कर दूं, यहाँ पे ऐसे तीन बार थे, उस पर क्लिक किया, फिर पोर्टफोलियो पे क्लिक किया, तब आपका ये कॉर्पोरेट एक्शंस आया है। और कॉर्पोरेट एक्शन के अंदर आपको OFS जो है वो मिलता है। तो अभी हम इस पर क्लिक करते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कई तरह के कॉर्पोरेट एक्शंस होते हैं, जैसे कि OFS और डीलिस्टिंग। तो अभी हम ये OFS देख रहे हैं, ठीक है। अब इस OFS में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है कि कंपनी एक स्पेसिफिक पीरियड में जैसे IPO लाती है वैसे ही OFS लाती है। तो अभी इस समय जो है वो इरकॉन का OFS यानी ऑफर फॉर सेल चल रहा है, यानी भारत सरकार या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपना कुछ शेयर इरकॉन में बेचना चाहती है। तो नॉर्मली जैसे जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बेचती है तो पहले वो QIB के लिए निकालती है, वो होता है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। तो उनके लिए जब वो निकालती है तो वो थोड़ा एक अलग प्राइसिंग होता है कई बार, और फिर अगले दिन वो रिटेल के लिए खुलता है। तो आज ये जो है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो आज आठ तारीख है और ये सिर्फ आज आज के लिए देखिए, ये सुबह के 10 बजे ये अभी खुल चुका है। अभी इस समय दस बज के पचपन मिनट मेरी घड़ी यहाँ पे दिखा रही है। आप शायद वीडियो देखेंगे तब तक शायद ये बंद भी हो चुका होगा, और ये साढ़े तीन बजे जो है ये बंद हो जाता है। लेकिन ये वीडियो मैं जेनरिक बना रहा हूँ, एयरकॉन के लिए नहीं बना रहा हूँ, लेकिन एयरकॉन का दिन है, मैंने इसमें अप्लाई करना है तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, और जब आपको ये ख़रीदना हो तो इस पूरे सेक्शन में आप कहीं भी आप ये क्लिक कीजिए, ये इस तरह से क्लिक किया और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा प्लेस ऑर्डर। OFS का एक प्राइस होता है, उस प्राइस पे आप उसका प्लेसमेंट कर सकते हैं। उस वो प्राइस को हम लोअर थ्रेशोल्ड बोलते हैं, उससे ऊपर वो आ, बेचा जा सकता है। तो हम यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए ये जो प्राइस है, ये प्राइस जो है आप चाहें तो बढ़ा के लिख सकते हैं, लेकिन एज ए रिटेल इन्वेस्टर मैं नॉर्मली सजेस्ट करता हूँ कि आप ये कट ऑफ प्राइस का ये चेक बॉक्स जो है ये ऑन करें और सीधा जितनी क्वांटिटी आपको डालनी है वो आप क्वांटिटी डाल के आप सबमिट कर दें, ठीक है। और इसमें आपको पढ़ना है तो ये वाला जो आई का बटन है आप इस पर क्लिक करके और पढ़ सकते हैं कि OFS के लिए कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या चीज़ें, ये पूरा प्रोसीजर जो है वो आपके सामने यहाँ पे जो है वो दिया हुआ है। ये ध्यान रखें कि आपको OFS में अप्लाई करने का आपको बीस रुपये प्लस जीएसटी जो है वो आपको चार्ज लगता है, लेकिन ये तभी लगेगा जब आपको मिलेगा, ये आप ध्यान रखें। फिर इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। अभी मैं इस पे नहीं जा रहा हूँ। अभी मैं एग्जांपल के लिए अपनी क्वांटिटी मान लीजिए, मैं यहाँ पे अपनी क्वांटिटी जो है वो मैं पचास कर देता हूँ, या हाँ बीस रख देता हूँ मैं एग्जांपल के लिए, ठीक है। और ये कट ऑफ का जो साइन है इसको मैंने चेक कर दिया। अब इसको चेक करने से अभी देख सकते हो कि ये मैं एडिट नहीं कर सकता हूँ, मतलब अब यहाँ मेरा प्राइस का कोई वैल्यू यहाँ पे मैं नहीं डाल सकता हूँ, इसको मैं यहाँ कितना भी क्लिक करूँ इसको मैं एडिट नहीं कर सकता हूँ। तो जिस भी प्राइस में फाइनली जैसे हम IPO में अप्लाई करते हैं बिल्कुल उसी तरह से कट ऑफ प्राइस में आप इसे अप्लाई कर देंगे। तो मैं ये इसके अप्लाई करने के लिए सबमिट वाला जो बटन है इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो अब देखिए आपका ऑर्डर जो है वो बोल रहा है कि आपका ऑर्डर प्लेस हो गया है। नाउ यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपके IPO से ये कैसे अलग हुआ। आप जब IPO में एप्लीकेशन देते हैं तो वो एप्लीकेशन आपके यूपीआई के थ्रू आपके बैंक अकाउंट से जाती है और वहाँ पे उसका ब्लॉकेज होता है, राइट। और यहाँ पे आप जो ऑर्डर देते हैं वो आपके इसी अकाउंट से निकलेगा, वो बैंक के थ्रू नहीं निकलता है, ठीक है। तो अगर आपको और ऑर्डर प्लेस करना है तो आप ये प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर सकते हैं और आपको जो पुराने क्या ऑर्डर आपने प्लेस किए हैं वो देखना है तो ये इसी के नीचे आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो ये जो है ये कैसे आता है, अगर आप मान लीजिए इस पेज से वापस जो है जो, जो है चले भी गए कहीं तो फिर आप ये तीन जो मेन्यू हैं इन पे क्लिक करके दोबारा से पोर्टफोलियो पे क्लिक करके दोबारा से कॉर्पोरेट एक्शन पे क्लिक करके ये सेक्शन जो है वो आ जाएगा। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ऑर्डर रिसीव्ड। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए पहले आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा था प्लेस ऑर्डर, अब उसके साथ दूसरा ऑप्शन आ रहा है व्यू ऑर्डर। तो अभी हम जैसे हमारे ऑर्डर को व्यू करते हैं, ठीक है, तो ये ऑर्डर को हमने व्यू किया। अब व्यू करके हम ऑर्डर को क्या कर सकते हैं, आप अपने ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हैं कि मान लीजिए आपने बोला कि नहीं मैंने सोचा था खरीदूँ, अब मैं नहीं खरीदना चाहता, तो आप क्या कर सकते हैं, आप ये कैंसिल ऑर्डर पे क्लिक करेंगे, बिल्कुल झट से आपका ऑर्डर जो है वो कैंसिल हो जाएगा। लेकिन आ, मुझे ऑर्डर कैंसिल नहीं करना है तो मैं प्लेस ऑर्डर में मैं दोबारा जाके यहाँ पे मैं अपनी 500 की क्वांटिटी डालता हूँ इस बार, क्योंकि एक्चुअली 500 भी नहीं, मैं 800 के आसपास की क्वांटिटी डालता हूँ और जो है कट ऑफ प्राइस करके मैं अपना ऑर्डर सबमिट कर देता हूँ। तो ये मेरा जो है एयरकॉन के लिए मेरा ऑर्डर प्लेस हो गया है। इस तरीके से आप अपना OFS यानी ऑफर फॉर सेल, जो कि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर, लेकिन ये ध्यान रखना दोस्तों, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर कब बेचना चाह रहा है, क्यों बेचना चाह रहा है, इस पे रिसर्च करें, अपने एनालिस्ट से बात करें और तब ये ट्रेड आप लें। सिर्फ मैं कोई बता रहा हूँ उस एंगल से प्लीज़ कृपया कोई ट्रेड ना लें। That is it, thank you, bye bye.